Hey guys, welcome to my channel living with Aaliya. और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कैसे आप घर पे सिंपली Manicure कर सकते हैं और ये बहुत ही असरदार है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले आपको एक कॉटन में रोज़ वाटर डालना है और उसे अपने हाथों को अच्छे से साफ़ करना है, जिससे आपके हाथ से सारे डेड पार्टिकल्स हट जाएं। गाइस, अगर आपके पास घर पे रोज़ वाटर अवेलेबल ना हो तो इसको आप मिल्क से भी साफ़ कर सकते हैं, कच्चे दूध से, जो उबला हुआ नहीं हो। अब एक बाउल में गुनगुना पानी लेकर उसमें हमें वन टेबलस्पून सॉल्ट, नमक ऐड करना है। वन टेबलस्पून बेकिंग सोडा डाल लेंगे। इसके बाद आप इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और अब किसी भी ब्रांड का शैम्पू इसमें डाल दीजिए। आपको अराउंड टू टेबलस्पून शैम्पू डालना है और फिर से इसे अच्छे से मिक्स करना है। अब आप अपने हैंड्स को इसमें डिप करके रखेंगे 15 टू 20 मिनट्स के लिए। इससे आपके हैंड्स क्लीन हो जाएंगे और इसमें जो भी एक्स्ट्रा डर्ट है वो सब निकल जाएगा। गाइस, अब हमें एक बॉल लेना है, उसके अंदर हमें वन टेबलस्पून राइस का आटा, मतलब चावल का आटा मिक्स करना है। अगर आपके पास चावल का आटा अवेलेबल नहीं है तो आप हाफ लेमन को कट करके उसमें पिसी हुई चीनी डाल के भी अपने हैंड्स पे रब कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे हाफ लेमन को स्क्वीज़ कर रही हूँ, उन दोनों को अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। अब हमें इस स्क्रबर को अपने हैंड्स पे सर्कुलर मोशन में रब करना है। मेक श्योर आप इसको सर्कुलर मोशन में ही करें, ना कि बहुत जल्दी जल्दी से इसको रब करें। गाइस, यहाँ मैं आपको एक बहुत ज़रूरी बात बताना चाहूँगी। कुछ लोग स्क्रबर को बिल्कुल स्ट्रेट लाइन के अंदर रब करते हैं बहुत जल्दी जल्दी। स्क्रबर का मतलब यही होता है कि उसको आप चाहे हैंड पे यूज़ करें या फेस पे यूज़ करें, उसको सर्कुलर मोशन में ही करना होता है और अपनी फिंगर्स के टिप्स की हेल्प से करना पड़ता है, ना कि पूरे फुल हैंड्स की उससे। अगर अपने फिंगर के टिप से करेंगे तो आपको रिजल्ट ज़्यादा अच्छे दिखेंगे। तो प्लीज़ मेक श्योर आप कभी भी स्क्रबर यूज़ करें फेस पे या हैंड्स पे, उसको सर्कुलर मोशन में और बिल्कुल सॉफ्ट हाथों से ही यूज़ करें, तभी जाके आपको उसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा और आपकी स्किन भी हार्म नहीं होगी। गाइस, 10 मिनट तक आपको ये स्क्रबर अपने हैंड पे रब करना है और 10 मिनट के बाद आप इसको ठंडे पानी से वॉश कर लीजिए। जी गाइस, आप देख सकते हैं आपके हाथ पहले से कितने साफ़ लग रहे हैं और सॉफ्ट भी। गाइस, आप इसको Manicure को मंथ में दो बार यूज़ करना है और धीरे-धीरे इसको यूज़ करने से आपकी स्किन से सारी डेड स्किन, टैनिंग ख़त्म हो जाएगी। आप प्लीज़ इसको ट्राई करें और मुझे comment करके बताएं कि किस किस ने इसको ट्राई करा है। Thanks for watching guys, bye bye.